अगर आप भी बालों को लेकर के काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है कि आपके भी बाल बहुत ज़्यादा लंबे, काले, घने हो, बालों की एक अच्छी देख रेख हो, बालों के लिए एक अच्छी होममेड रेमेडी हो, तो आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। क्योंकि आज की रेमेडी जो आपने यूज़ कर लिया तो यकीन मानिए बालों की जो लेंथ होगी ना वो दस गुने हो जाएगी। तो आज की जो रेमेडीज़ है बहुत ज़्यादा खास है और बहुत ही इम्पोर्टेंट, इसमें जो भी हमने इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ किया है वो बहुत ही खास है। तो इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद आपके बालों की हर एक परेशानियाँ जो होती है ना, हर एक प्रॉब्लम जो होती है ना, वो सारी फिनिश हो जाएगी। तो बहुत ही अच्छी से, अच्छे तरीके से हमने इस रेमेडी को बनाया है, बहुत इजीली तरीके से बनाया है और ये एकदम से आपके लिए परफेक्ट रेमेडी है, जिसे अगर आपने रेगुलर यूज़ कर लिया तो यकीन मानिए बालों की जो कलर है, जो आपकी लेंथ है, बहुत ही दो, दो गुनी बढ़ जाएगी। तो hi friends, welcome back to my channel. कैसे हो फ्रेंड्स? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए आज मैं जो रेमेडीज आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो उसका, जैसे कि उसे बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे आंवला। चूँकि आप जानते हो आंवला जो होता है ना, ये हमारे सेहत के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो इससे बहुत ज़्यादा सेहत अच्छा बनता है। तो हमेशा हम अपने सेहत के ध्यान देने के लिए हम आंवले का यूज़ किया करते हैं किसी न किसी तरीके से। लेकिन आज हम बालों के लिए भी इसे यूज़ करेंगे क्योंकि ये सेहत के साथ साथ हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। आंवला का गुण आपसे जितना भी कहे बहुत ज़्यादा, जैसे कि बहुत कम है। एक आंवले को लेना है और उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। आंवला का गुण बहुत ज़्यादा होता है, ये किसी वरदान से कम नहीं होता है। यह बाल को जड़ से काला और मजबूत करता है, यानी कि इसका काम है कि बालों को जड़ से काला करे, मजबूत करे, घना बनाए और भी बहुत सारी प्रॉब्लम को दूर करे। तो ये हेयर फॉलिकल को भी बहुत जल्द छुटकारा दिलाता है, बहुत जल्द ठीक करता है, स्कैल्प को हेल्दी रखता है और साथ ही साथ बालों को सिल्की, शाइनिंग स्मूथ भी बनाता है। तो इस तरह से ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, बहुत ज़्यादा इसमें बेनिफिट्स होते हैं। तो इसका जैसे कि इसका यूज़ ना किसी भी तरह से, जैसे कि आप लगाने के लिए या खाने के लिए आपको करना होगा। जैसे किसी में, जैसे कि आप मुरब्बा बना के खा लो या फिर चटनी बना के खा लो या फिर इसकी जूस पी लो या फिर आप इसे बालों में लगा लो, हर तरह से ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो यकीन मानिए इसकी जो रेमेडीज आप यूज़ करोगे तो आपके बालों की बहुत सारी प्रॉब्लम जैसे कि छूमंतर हो जाएगी। एक हमने जैसे कि ले लिया है और उस आंवले को छोटे-छोटे टुकड़ों में हमने डिवाइड कर लिया, कट कर लिया। तो इस तरह से आप देख सकते हो मैंने इसे कट कर लिया। और आगे जो हम दूसरा जो इंग्रेडिएंट्स इसमें डालेंगे वो भी बहुत ज़्यादा मस्त है, तो वो है चाय की पत्ती। क्योंकि आप जानते हो कि चाय की पत्ती जो होती है ना, ये हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी हो, होती है। क्योंकि इसे यूज़ जैसे कि हम अपने घर में चाय बनाने के रूप में करते हैं।
चाय पीने की शौकीन हर कोई होता है, इसलिए चाय की पत्ती जो होता है ना, ये हमारे घरों में अवेलेबल होता है, हमारे घरों में हमेशा मौजूद होता है। तो चाय पत्ती को ज़्यादा हमें ढूंढना नहीं पड़ता क्योंकि वो हमारे किचन में बहुत ही आसान तरीके से मिल जाता है। तो ये एक ब्यूटी प्रोडक्ट है, ये भी आपको जान लेना चाहिए। एक पैन लेंगे और पैन में हम पानी को जैसे कि डालेंगे। पानी आपको एक गिलास लगभग लेनी है, तो मीडियम साइज़ के गिलास से आप एक गिलास पानी लेना, बहुत बड़े गिलास से बिल्कुल भी नहीं लेना है और बहुत छोटे गिलास से भी नहीं लेना है। मीडियम साइज़ की गिलास से आपको भर के पानी लेनी है, थोड़ा सा पानी और भी आप डाल सकते हो। उसमें अब हम डालेंगे एक चम्मच चाय की पत्ती, एक से डेढ़ चम्मच लगभग डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो बालों में लगाने से ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। इससे जो भी जैसे कि प्रोडक्ट बनाई जाती है, रेमेडीज़ बनाई जाती है, वो बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। बालों का झड़ना, बालों का टूटना बंद करके बालों को एकदम से जड़ों को मजबूत बनाता है। इतना ही नहीं, बालों में एक नई जान डालता है। चाय में कैफीन होता है, जैसे कि चाय पत्ती में कैफीन होता है जो कि हमारे बालों के स्कैल्प के इन्फेक्शन को दूर करता है। इस तरह से दूसरा जो इंग्रेडिएंट्स इसमें जो हमने जो आंवला काट के रखा था, कटिंग करके रखी थी, डिवाइड करके रखा था, वो हम इसमें डाल देंगे और दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद इसे एक जैसे कि आप चूल्हे पे चढ़ा करके इसे हम पकाएंगे। तो चाय पत्ती में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जिसके यूज़ से हमारे बालों को एक अच्छा सा रिजल्ट मिलता है। तो इस तरह से दोनों चीज़ों को हमें चूल्हे पे चढ़ाना है और अच्छी तरह से इसकी सारी गुडनेस को पानी में निकालनी है और बहुत ही अच्छे तरीके से इसे पकाना है। तो पहले तो हम हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे, क्योंकि कोई भी रेमेडीज़ को आप हाई फ्लेम पे पहले ही पका लेना और जब इसकी अच्छे से हॉल लग जाती है ना, तो फिर इसे हम कम कर देते हैं। लेकिन ये इसे हाई फ्लेम पे रखते हुए अगला जो इंग्रेडिएंट्स इसमें डालेंगे वो डालेंगे करी की पत्ता। तो करी पत्ता हमारे लिए यानी कि इसे, इसे मीठी नीम भी कहा जाता है। ये हमारी जैसे कि बहुत ज़्यादा हम किसी भी जैसे कि रेसिपी बनाते हैं तो उसमें ये बहुत ही अच्छी उसकी टेस्ट लाती है। इसके साथ साथ करी पत्ता हमारे बालों को काला करने में, बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। करी पत्ता बालों को काला करता है, इसमें बहुत सारी गुण होती है। करी पत्ता में विटामिन बी होता है जो बालों को झड़ने से रोकता है और मजबूत भी बनाता है, यह बालों को नेचुरल कलर देता है। इसमें बहुत सारे जैसे कि गुण होते हैं, औषधि गुण होती है जो कि हमारे बहुत काम आते हैं। करी पत्ता में लोहा, कैल्शियम, फास्फोरस और कई प्रकार के विटामिन भरपूर मात्रा में पाई जाती है। इसके अलावा करी पत्ता में प्रोटीन और बीटा कैरोटीन भी अच्छी मात्रा में पाई जाती है, जो कि सफ़ेद बालों को ट्रीटमेंट बहुत ही अच्छे तरीके से करता है। अक्सर बालों को तेज़ी से लंबा, काला, मजबूत बनाने के लिए, घना बनाने के लिए इस तरह के जैसे कि कई तरह का हेयर जैसे कि प्रोडक्ट का यूज़ करते हैं तो उसमें मौजूद जो केमिकल्स होता है ना, जो बालों के जड़ों में जा कर के नुकसान पहुंचाती है, तो ऐसे में जैसे कि इसे अगर यूज़, इससे बचने के लिए हम इस करी पत्ता का यूज़ कर सकते हैं, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। बालों को लंबा करना, जो, जो हमारे जैसे कि इसमें मौजूद प्रोटीन और बीटा कैरोटीन जो होता है ना, ये हमारे बालों को बहुत ज़्यादा जैसे कि लंबा काला घना करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। करी पत्ता में एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल गुण होते हैं जो कि स्कैल्प को हेल्दी बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। जैसे कि डेंड्रफ की समस्या, डेंड्रफ की प्रॉब्लम ना हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। इस तरह से इसे थोड़ी देर के लिए हम इसे पकाएंगे। लगभग लगभग हम कितना करना, जैसे कि हम हमने एक गिलास मीडियम साइज के जिस गिलास से पानी डाला है तो उसे पका करके हम आधी गिलास कर लेंगे। तो इसके कलर से आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल पक चुका है और पक रहा है। इसके कलर बहुत ही अच्छे तरीके से उतर चुकी है, जिसे देखने से भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। पाँच से सात मिनट तक लगभग हम इसे पकाएं और आधा होने के बाद इसे हमने बंद कर दिया। चूल्हे को कर देना है बंद और ये रेमेडीज़ बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हमें क्या करना है कि इसे हमें इसे छान लेना है किसी भी बाउल में जिसमें ट्रांसफ़र कर लेना। तो एक बाउल लेंगे, एक छन्नी लेंगे, तो छन्नी के हेल्प से हम इसे छान लेंगे। क्योंकि आप किसी भी बाउल में, किसी भी बर्तन में आप ट्रांसफ़र कर सकते हो, इसे छान सकते हो। तो इस तरह से आप देख सकते हो, इसकी कलर देख करके ऐसा लगता है कि जैसे कि बहुत ही अच्छी ये रेमेडीज़ बन करके तैयार हुई है। वाकई में ये बहुत ही अच्छी बन करके तैयार हुई है। और इस तरह से इसे जब हम जैसे कि निकाल लेंगे, इसे अब हमें क्या करना है कि जैसे कि हमने इसे ट्रांसफ़र कर लिया, तो अब इसे अब अगला जो इंग्रेडिएंट्स इसमें डालेंगे वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि अगर इस रेमेडीज़ को अगर आपने हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ कर लिया तो यकीन मानिए आपकी जो बालों की लंबाई है ना बहुत तेज़ी से बढ़ने लगेगी। तो बालों का काला करने का, बालों का लंबा करने का बहुत ज़्यादा ये काम करता है। तो अगला जो इंग्रेडिएंट्स इसमें डालेंगे वो डालेंगे, आप देख सकते हो नारियल का तेल। तो एक चम्मच लगभग हमें नारियल का तेल लेना है और इसमें डाल करके अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। तो आप भी इसे एक चम्मच नारियल का तेल अवश्य डालिएगा, क्योंकि ये डालने से आपके बालों की जो शाइनिंग है वो बरकरार रहेगी। क्योंकि आप हमेशा जानते हो, अब ऐसा आपने किया भी होगा, जब आप जैसे कि आपने जैसे कि ये ठाना कि मैं कल बाल धोऊंगी, कल शैम्पू करूँगी, तो आपने रातों में ही शैम्पू सॉरी रात में ही अपने तेल लगा लिया। तो इस तरह से आपके बालों में ना बहुत ही अच्छी चमक आती है, बहुत अच्छी शाइनिंग आती है। इसलिए हम जब भी इस, इस रेमेडीज़ को हम लगाते हैं तो नहाने से दो तीन घंटे पहले हम लगाएंगे और इसमें हम एक से दो चम्मच लगभग नारियल का तेल डालेंगे। इसलिए डालेंगे कि ये हमारे बालों में अच्छी एक शाइन लाए।
तो इस रेमेडीज़ को आपने अगर लगाया तो इससे शाइन भी आपके बालों में काफ़ी अच्छी आएगी। तो इसे लग मिला करके और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेनी है। मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स अब इसे आप यूज़ करना, चूँकि आप इसे जैसे कि आप जैसे भी आपको सहूलियत हो वैसे आप इसे यूज़ कर सकते हो, या तो आप कॉटन बॉल से भी यूज़ कर सकते हो या फिर आपके पास सीरम बॉटल हो तो उससे भी आप यूज़ कर सकते हो। तो हमारे पास सीरम बॉटल भी है, हम उससे भी यूज़ कर लेते हैं या फिर कॉटन से भी यूज़ कर लेते हैं। तो इस तरह से गर्म गर्म होता है तो मैं सीरम बॉटल में नहीं दिखा पाती हूँ और बाद में रखती हूँ, तो इसलिए इस रेमेडीज़ को आप सीरम बॉटल से भी यूज़ कर सकते हो और कॉटन से भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से दोनों ही तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हो। काफ़ी अच्छी रेमेडीज़ है और काफ़ी अच्छे तरीके से हमने बताया है कैसे यूज़ करना। हफ्ते में 2 से 3 बार यूज़ करना है और इसे रेगुलर तरीके से आप लगभग 1 महीने तक यूज़ करो, काफ़ी आपको अच्छी रिज़ल्ट मिलने वाली है। तो आप रिज़ल्ट बाद में खुद ब खुद देख लेना, क्योंकि इसकी रिज़ल्ट बहुत ही मैजिक सी मिलने वाली है, जादुई तरीके से ये काम करता है। तो फ्रेंड्स इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करना। और लास्ट में मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लेना ताकि कोई भी मेरी अगली वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंचे। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तो आज के लिए बाय बाय, टेक केयर।